ये जो मैं बात आपको बताने वाला हूँ आपके लिए हजम करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन ट्विटर पे wwe ने जब ब्लड लाइन की वीडियो को शेयर किया, ब्लड लाइन की पोस्ट करी स्मैकडाउन से, और LA knight की वो वाली पोस्ट जो कि मैंने आपको कल शाम वाली वीडियो में बताई थी, जो कि स्मैकडाउन के शुरू होने से पहले की थी, अगर सोशल मीडिया पर इसके नंबर को कंपेयर किया जाए, जो कि ब्लड लाइन के नंबर्स काफ़ी रखे जाते हैं सोशल मीडिया पे, तो LA knight के नंबर्स ज़्यादा हैं ब्लड लाइन से, 2 मिलियन से ऊपर भी गए हैं और 20,000 से ज़्यादा भी लाइक्स हैं उनकी इस चीज़ पे। मतलब सोशल मीडिया पे अगर देखा जाए स्मैकडाउन से तो वो चीज़ ज़्यादा वायरल हुई है जो कि स्मैकडाउन का पार्ट भी नहीं है। अब आपको ऐसा लग रहा होगा, हाँ चलो अब मैंने थोड़ा सा आपको पहले इस, इस ट्रैप में फंसा दिया कि आपको बिलीव हो जाए, लेकिन गाइस एक्चुअल में अगर इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो सबसे पहली बात तो यह है कि इंडिया का जो ट्रैफिक आता है वो सोशल मीडिया पे इंडिया से बहुत ज़्यादा आता है, और स्मैकडाउन की जो लगातार क्लिप्स आती हैं वो इंडिया में होती नहीं है, स्मैकडाउन रॉ या फिर जो भी चल रहा होता है तो उसकी जो क्लिप्स है वो एकदम से आती नहीं, यूट्यूब पर भी नहीं आती। आपको आपने देखा होगा कि एक दो दिन के बाद आती हैं जो इनकी पॉलिसी है उस हिसाब से। तो इसका मतलब कि जो स्मैकडाउन से चीज़ें आ रही हैं वो तो वैसे भी इंडियंस के पास पहुँचेंगी नहीं, तो एक बहुत बड़ा रीज़न है। और दूसरा रीज़न ये है कि यूजुअली काफ़ी सारे फैंस होते हैं ऐसे सोशल मीडिया पे जो कि स्मैकडाउन तो क्योंकि उन्होंने देख ली है तो फिर वो स्मैकडाउन में जो हो गया उसको क्यों देखने आए, तो ऐसे में फिर उस चीज़ की रीच ज़्यादा हो जाती है जो कि स्मैकडाउन का पार्ट नहीं थी। अब इससे मैं ये नहीं कह रहा कि भाई LA knight के नंबर ज़्यादा नहीं आए, ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करने वाले हैं, लेकिन हाँ इसके पीछे भी कुछ फैक्टर्स हैं। बट किसी भी हिसाब से अगर LA knight के नंबर्स ब्लड लाइन से ज़्यादा ड्रॉ हो जा रहे हैं तो फिर मतलब यहाँ से समझ जाना चाहिए कि LA knight को wwe अगर सही तरीके से देखे तो पता नहीं क्या बवाल हो सकता है उनके साथ। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching wrestle chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं, पहले तो संडे कैसे जा रहा है आप लोगों को मुझे बताना। सबसे पहले स्मैकडाउन की व्यूअरशिप से शुरू करते हैं, और मेरी नज़रों में व्यूअरशिप कम है भाई, क्योंकि लास्ट वीक की जो व्यूअरशिप थी वो थी 2.510 मिलियन व्यूअर्स, और इस हफ्ते की जो व्यूअरशिप है वो पहुंच चुकी है 2.375 मिलियन व्यूअर्स। भी मैं टेक्स्ट में दिखा रहा हूँ क्योंकि मुझे इंस्टाग्राम में डीएम करके बोला था आप में से किसी ने कि यार आप ऐसे दिखाया करो, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है, तो आपसे ऐसे ही दिखाऊंगा मैं। फीडबैक लिए जाते हैं आप कहते हो। व्यूअरशिप की अगर हम यहाँ पे बात करें तो वो नीचे आ गई है, और मुझे मुझे समझ नहीं आ रहा कि ऐसा क्यों है। थोड़ा सा भी इनका इन व्यूअरशिप का वो ब्रेकडाउन और आएगा कि वो जो मूवमेंट था ब्लड लाइन वाला उसकी कितनी थी, तो वो भी शायद मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन फिलहाल तो पहले के हफ्ते से जो नंबर्स हैं वो थोड़े से नीचे आ गए हैं। अभी अगली स्टोरी भी LA knight से रिलेटेड है। तो LA knight को बहुत ज़्यादा बोला जाता है कि भाई ये तो कॉपी है, सस्ता वर्जन है, रिप ऑफ है स्टोन को Stone Cold का और The Rock का। तो इसके बारे में LA knight ने ये बोला कि देखो मैं बचपन से ही इनको देखते हुए आ रहा हूँ, तो मैंने कभी भी इनके जैसा बनने की कोशिश नहीं की है। लेकिन जो एक अच्छा बंदा होगा वो क्या करता है, वो जो wwe में महारथी रह चुके हैं, जो काफ़ी काम कर चुके हैं और उनका अच्छा काम है, तो उनसे हम सीखते हैं। तो हो सकता है कि वो इंप्रेशन कहीं ना कहीं मेरे अंदर आया, लेकिन मैंने पर्पसली कभी भी ऐसा कुछ नहीं किया कि मैं उनकी तरह साउंड करने की कोशिश करूँ, उनकी तरह एक्ट करने की कोशिश करूँ। तो इस चीज़ को यहाँ पर LA knight ने क्लियर किया, और I think सही बात भी है, क्योंकि अब जब वो हैं ही उनका उनके खुद भी जो नेचुरली वो उस तरीके से हैं, तो फिर ऐसे उनको ये सस्ती कॉपी या रिप ऑफ बोलना सही नहीं होगा। लेकिन अभी तो शायद ये सवाल सुनने पड़ेंगे, ये बातें सुननी पड़, पड़ेंगी LA knight को, जब तक कि वो कुछ बहुत बड़ा नहीं कर देते wwe में। अभी रिसेंटली UFC का 290 इवेंट हुआ था तो वहां पर Rey Mysterio अपीयर हुए थे, जिनको बहुत तगड़ी पॉप भी मिली। मतलब ऐसे ऐसे करके जब सबको दिखाते हैं ना, जैसे wwe भी करती है अटेंडेंस में बैठे हैं तो वैसे ही करके था। काफी सारे और भी सेलिब्रिटीज थे, लेकिन जब Rey Mysterio आते तो उनके लिए अलग ही पॉप थी। लेकिन बॉस कर दिया यहाँ पर उनकी प्रोडक्शन वाली टीम में, क्योंकि उन्होंने आर ई वाई रे को आर ए वाई रे वाला रे लिख दिया। तो ये बात इसके बारे में फिर ज़्यादा नहीं हुई कि उनको पॉप कैसे मिली, ये बात हुई कि प्रोडक्शन वाले ने कैसे Rey Mysterio का नाम Rey Mysterio कर दिया, वो किरण वो वो वाला रेज जो अरे दिखा दिया मैंने, क्योंकि इतना एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और मनी इन द बैंक का ओरिजिनल कॉन्सेप्ट ये ऐसा कुछ बहुत बड़ा बताने के लिए नहीं है, लेकिन एक्चुअल में मनी इन द बैंक को जब स्टैब्लिश किया था कि हाँ भाई ऐसी भी चीज़ होगी, तो उसका सिर्फ एक मतलब था कि इस बंदे को एक गारंटी अपॉर्चुनिटी करें हम, गारंटीड अपॉर्चुनिटी की ये आगे जाके चैंपियनशिप के लिए मैच लड़ेगा किसी प्रीमियम लाइव इवेंट में। लेकिन उसके बाद जो कॉन्सेप्ट है वो इस तरीके से चेंज हुआ कि wwe को जब ये आइडिया लगा यार हील सुपरस्टार है, ये ऐसे क्यों एडवांस में बताया, क्योंकि एडवांस में भी जो पहले कैश है वो कर चुके हैं आरवीडी और जॉनसन जैसे सुपरस्टार के एडवांस में बता के उसके बाद एक पर्टिकुलर शो पे जाके उन्होंने उस जो अपने मनी इन द बैंक को उसको कैश इन किया था। तो इस तरीके से पूरा कॉन्सेप्ट ही चेंज हो गया हील सुपरस्टार्स की वजह से। इसीलिए wwe अब भी ऐसा करती है कि वो ज़्यादा हील सुपरस्टार्स को मनी इन द बैंक का ब्रीफकेस देना ज़्यादा पसंद करती है, क्योंकि वो फिर ऐसा मूवमेंट होता है जो कि बड़ा wwe के अंदर बनता है। सबसे बड़ा मूवमेंट तुमको पता ही है सेथ रॉलिंस का कैश इन जो रेसलमेनिया 31 में हुआ था ब्रॉक लेसनर और Roman reigns के मैच में। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और Solo Sikoa से रिलेटेड है। यूजुअली Solo Sikoa बात भी नहीं करते, लेकिन यहाँ पर अपना पूरा कैरेक्टर ही उन्होंने ब्रेक कर दिया और जगह चुनी फेसबुक की। फेसबुक पे उन्होंने एक बहुत लंबा चौड़ा कैप्शन डाला जहां पर वो लिखते हैं,
Finally had some time to digest everything that happened last Saturday in London at Money in the Bank. This will be a moment I will always cherish and remember forever. To be in the ring with three of the very best in this business and better thing is we did it against each other. Learned from all three of them since I started on the main and have taken every advice they have given me to be in this position. I've traveled the world with them and have main evented every PPV with them. And last Saturday we made history. The night main evented against each other. So many emotions before and after, but I'm very thankful and happy I got to do it with my family. और साथ में लिखते हैं।
this was my WrestleMania moment I will never forget. मतलब ये इतना बड़ा मूवमेंट है Solo Sikoa के लिए। सोच रहे हो कितना बंदा अंदर से भरा पड़ा होगा कि उसने पूरा Character Break करके फेसबुक पे पोस्ट कर दी। इवन wwe ने कि हमको जो बैक स्टेज की फोटोज हैं वो भी मिली हैं, जहां पे आप देख सकते हो Solo Sikoa किस तरीके से हक कर रहे हैं। और ये बिल्कुल एक इमोशनल Solo Sikoa है जो कि टेलीविजन पर तो हमको कभी भी दिखाई नहीं दे सकता। वैसे बहुत सारी फोटोज wwe ने बैक स्टेज की निकाली हैं, तो अभी जो नया आया ना थ्रेड्स इंस्टाग्राम का, उसके ऊपर मैंने 10 बेस्ट फोटोज डाल दिए हैं और कुछ कैप्शन के साथ भी अपना अपना जो भी रिएक्शन है उस पर, तो आप लोग थ्रेड्स पे जाके फॉलो भी कर लेना और उसको जाके देख भी सकते हो, लिंक पहले ही होगा डिस्क्रिप्शन में। तो Solo Sikoa भी इंसान ही है ऐसा पता चलता है, <laughs> मतलब जिस तरीके से वो टीवी पर दिखता है ऐसा लगता है भाई इसमें तो कोई इमोशन या कुछ है ही नहीं। अगली story Kevin Owens and Sami Zayn से रिलेटेड है। तो आज केविन ओवंस ने एक ऐसी बात बोली है जो कि जो कि मुझे लगता है उनको बोल देनी चाहिए, और बोल देनी चाहिए मतलब कि बंदा ऑनेस्ट है कितना ज़्यादा। उन्होंने बोला कि हम ऊसोस के लेवल पर इस अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप वाले रेन को लेके जाना चाहते हैं, क्योंकि अभी हम उसके आसपास भी नहीं जितना कमाल का काम उन्होंने इसके साथ किया हुआ है। तो केविन ओवंस अभी उस जगह पर लेके जाना चाहते हैं इस चीज़ को कि उनको भी इतना ज़्यादा ही ये जो टाइटल्स हैं उसको वो वो काम कर सके जो उसोस ने किया था। तो देखते हैं अब क्या वो चीज़ होगी या फिर नहीं। वो ब्लड लाइन की वजह से I think काफ़ी ईजी हो गया था उसोस के लिए भी, क्योंकि ये ब्लड लाइन चीज़ ही ऐसी बनी है यहाँ पे। तो देखते हैं वो काम Kevin Owens and Sami Zayn करेंगे। अब मैं पर्सनली चाहूँगा कि करें वो ऐसा, क्योंकि अपॉर्चुनिटी अगर उनको मिली है और केविन ओवेंस वो ना कर पाए तो फिर शायद उनको खुद के लिए भी अच्छा नहीं लगेगा। यार बाहर फिर से बारिश हो गई है, थोड़ी सी आवाज़ आ जाएगी तो उसको इग्नोर करना। लेकिन हम चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ। और सेथ रॉलिंस ने कंपीट किया स्मैकडाउन के खत्म होने के बाद मेडिसन स्क्वायर गार्डन में। पहले wwe ने डेविन प्रीस्ट के साथ मैच एडवर्टाइज किया था, लेकिन अब उस मैच को wwe ने चेंज कर दिया था। तो फिन बैलर के सामने उन्होंने अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड किया और जीत भी गए। बाकी ऐसा कुछ खास है नहीं, वो मेडिसन स्क्वायर गार्डन के क्राउड को खुश करने के लिए बस ये चीज़ wwe ने करी सेथ रॉलिंस का मैच बुक करके। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ। और कल वाली शाम वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था, और आज की वीडियो थोड़ी सी लेट है ना, उसके पीछे रीजन ये है कि मैं चाहता हूँ कि शाम को जो कल वीडियो डली है वो भी दिखे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं चलता कि भाई शाम को भी वीडियो आई है। तो वहाँ पे मैंने आप जाके देख लेना, नहीं देखी तो। और वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि कैसे बहुत सारी चीज़ों का जो टाइम है उसको कट कर दिया गया था ब्लड लाइन वाले सेगमेंट की वजह से। लेकिन गाइज इंटरनल जो रिएक्शन है ब्लड लाइन के सेगमेंट को लेके, भले ही वो लंबा खींचा, लेकिन उससे किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि यूजुअली जब टाइम लंबा खिंच जाता है तो काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हैं बैक से। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं था, काफ़ी पॉजिटिव रिएक्शन था ब्लड लाइन के सेगमेंट को लेकर। और मजाल किसमें है जो कि बोल दे अगेंस्ट में कि क्या कर दिया ब्लड लाइन ने, क्योंकि जिस, जिस चीज़ को इतना अप्रिशिएट किया जा रहा है, फिर I think अगर उसने थोड़ा सा टाइम ज़्यादा भी ले लिया तो उसमें कोई खास प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। समर स्लैम के मैच कार्ड के बारे में एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ। रिया रिप्ली और रकेल रोड्रिगेज का मैच wwe प्लान कर रही है विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए एट समर स्लैम। अभी रकेल रोड्रिगेज के पास आपको पता है लिव मॉर्गन के साथ मिलकर विमेंस टैग टीम चैंपियनशिप है, तो देखते हैं ये एंगल कैसे जाता है। बट यस, जिस तरीके की दोनों की फिजिक है, एक फिजिकल तगड़ा एक्शन हो सकता है इनके बीच में, और इसी को लेकर wwe शायद का मैच भी प्लान कर रही है इसी वजह से summer slam premium live event में। अगली स्टोरी डीन एम्ब्रोस से रिलेटेड है। तो डीन एम्ब्रोस के बारे में आपको पता होगा कि कैसे वो एक बहुत बड़े रिहैब में गए थे, उनका जो आ, आ, जो वो ऐसे अब्यूज करते थे अपने आप को सब्सटेंस लेके। तो इसके बाद अब डीन एम्ब्रोस का कहना यह है कि अब वो बिल्कुल भी रिंग में मरने से नहीं डरते कार्डियक अरेस्ट की वजह से। अब वो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं और अब वो काफ़ी हमेशा रेगुलर शोज़ पर अपीयर कर रहे हैं, तो अब उनको कोई खास प्रॉब्लम है नहीं, उनकी बॉडी पहले से काफ़ी अच्छा महसूस करती है। तो ये डीन एम्ब्रोस का कहना है। तो मैंने ये बात इसलिए बोली क्योंकि वो जो मैंने अभी बताया था आपको चॉपस्टिक वाली चीज़, उसके बाद से काफ़ी क्रिटिसिज्म मिल रहा है डीन एम्ब्रोस को, बट उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो अपनी हाथी में मस्त चाल की तरह चल रहे हैं, जो उनको करना है वही चीज़ वो आगे करेंगे भी। रेसलमेनिया लंदन के बारे में हम लोग बहुत बातें सुन रहे हैं जॉन सीना के मनी इन द बैंक के प्रीमियम लाइव इवेंट उस प्रोमो के बाद से, तो कब तक वो प्रीमियम लाइव इवेंट हो सकता है उसके बारे में ये अपडेट है कि शायद wwe अगर जल्दी से जल्दी भी इसको करेगी तो रेसलमेनिया 25 नहीं 2025 वाली वो जगह हो सकती है 2025, जहां पे ये लंदन वाले रेसलमेनिया हो सकती है। हालांकि इसके बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं है, बट जल्दी से जल्दी अगर करना है तो वो एक जगह होगी, बाकी उसके तो बाद ही मानो, उससे पहले तो बिल्कुल भी नहीं होना, और उससे पहले होगा भी कैसे, 2023 तो अभी चल रहा है, फिर 24, फिर 25। अगली स्टोरी जे ऊसो से रिलेटेड है। तो जे ऊसो का क्या रिएक्शन है, जिमी ऊसो को एम्बुलेंस में पहुंच गया, वो मेडिकल फैसिलिटी की उनको ज़रूरत पड़ी। तो उसके बाद उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर एक ये फोटो डाली है जहां पर वो लिखते हैं I got you, मतलब वो बता रहे हैं कि भाई मैं तेरे साथ हूँ, हम दोनों एक दूसरे की बैक देखेंगे हमेशा, ये भले ही Roman reigns कितना ही अपने जो हरकतें हैं वो कर दे। अब देखते हैं जिमी ऊसो वापस कब तक आते हैं और तब तक उनके वापस आने तक क्या कमाल धमाल कर चुके होंगे Roman reigns और जे ऊसो मिलके। अगली स्टोरी बहुत ज़्यादा बड़ी है गाइस, और एक समर स्लैम में बहुत बड़ा रिटर्न wwe प्लान कर रही है और ये किसी और का नहीं बल्कि हम सबके चहीते स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन का है। Stone Cold Steve Austin Grayson Waller effect में, सोच रहे हो एक ऐसा सेगमेंट जहां पर बातें होती हैं, उसी सेगमेंट में एक ऐसे बंदे को बुलाया जाएगा जो कि बातें करने में सबसे ज़्यादा एक्सपर्ट है wwe में। तो वो रिंग के अंदर मैं बात कर रहा हूँ, वो इंटरव्यूज़ या उन सब की बात नहीं कर रहा किसी पर रिएक्शन देने वाली चीज़ के ऊपर। तो ये ग्रेसन वॉलर के लिए और एक बहुत बड़ा मोमेंट होने वाला है। अभी ऐसा बिल्कुल कंफर्म भी नहीं है, लेकिन हाँ चांसेस के बहुत सारे हैं कि Stone Cold Steve Austin SummerSlam में होंगे, ग्रेसन वॉलर इफेक्ट में होंगे और शायद वो उनका मूवी अच्छे से बंद करवा सकते हैं। वो केविन ओवंस का केओ शो हमने देखा था लास्ट टाइम रेसलमेनिया में wwe ने उसको किया था, तो I think उससे भी wwe एक अच्छा आइडिया ले सकती है। हम चलते हैं गाइस हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ और ये जुड़ी है Roman reigns और जे उसो के समर स्लैम के मैच से। अब ये मैच बस कंफर्म या ऑफिशियल होना ही बाकी है wwe की तरफ से, बाकी समर स्लैम में मैच तो होना ही है। अब इस मैच की स्टिपुलेशन के बारे में एक बहुत ही डिफरेंट आइडिया और थॉट है, और वो ये है कि ज़रूरी नहीं कि इस मैच के अंदर जो स्टिपुलेशन है वो ऐसी होनी चाहिए कि भाई I quit वाला मैच या फिर एक्सट्रीम रूल्स वाला मैच या फिर इसको किसी नो होल्ड्स बार्ड जैसी सिचुएशन वाला बना दिया। wwe इसको पूरी एक स्पेशल ब्लड लाइन वाली थीम भी दे सकती है, जैसे उन्होंने ब्लड लाइन सिविल वॉर वाली दी थी, या फिर ये हो सकता है कि स्टिपुलेशन ऐसी ना हो जो मैच को इफेक्ट करे, बल्कि कोई एक ऐसी इंप्लीकेशन लगा दे कि भाई जैसे अगर जे ऊसो को अपॉर्चुनिटी मिल रही है, नहीं जीता तो फिर ऐसे हो जाएगा या फिर वैसे हो जाएगा। इस तरीके से wwe इस मैच को इंटरेस्टिंग बना सकती है। वो स्टिपुलेशन अगर आ रही है तो दिमाग में यही नहीं है कि हाँ कोई एक मैच की स्टिपुलेशन होगी, कुछ इंप्लीकेशन wwe ऐड कर सकती है जे ऊसो के फ्यूचर के लिए या फिर Roman reigns के फ्यूचर के लिए। थ्रेड्स पे जाके गाइस जरूर डिस्क्रिप्शन जाके फॉलो कर लेना, पोस्ट भी सारे आप लोग जाके देख सकते हो। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, and see you guys in my next video.